साथियों, खंडित चीज़ों को पढ़ना, सीखना और अपने गले लगाना अच्छा नहीं होता। ज़्यादा अच्छा होता है कि आप कंसोलिडेटेड यानी इकट्ठे इकट्ठे चीज़ों में आप सीख पाएँ ताकि आपको रहे हर चीज़ याद। आज हम बात करने वाले हैं साउथ वेस्ट के बारे में, दक्षिण पश्चिम के बारे में, नैऋत्य कोण के बारे में, वहाँ पर क्या नहीं होना चाहिए, ताकि एक ही वीडियो से आप ये नोट कर लें कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। वेरी सीरियस, बहुत ज़्यादा गंभीर वास्तु के अनुसार साउथ वेस्ट में। जानने के लिए चलेंगे आखिर तक, आपसे शेयर करता हूं ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आप अपना खास चैनल देख रहे हैं जिसमें आज आपसे शेयर करने वाला हूं एक ऐसी इंफॉर्मेशन जिसका जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज मैं बात करने वाला हूं भूमि कोने के कोने के बारे में। धरती का कोना भी इसको बोलते हैं, अर्थ कॉर्नर भी कहते हैं इसको, आम भाषा में इसको कहते हैं नैऋत्य कोण या साउथ वेस्ट, दक्षिण पश्चिम। ऐसी बातें मैंने ऐसे शब्दों में इसलिए आपको बताया क्योंकि आप जैसे भी पहचानते हो नैऋत्य कोण को, आप समझ जाएं कितना इंपॉर्टेंट है, कितना सेंसिटिव है। और एक भी गलती अगर आपने साउथ वेस्ट में कर दी तो साथियों जान पर भारी पड़ जाती है। आपने बहुत से केस सुने होंगे जहां पर कि जो है जान के ले, के लाले पड़ जाते हैं, लेने के देने पड़ जाते हैं और ज़िंदगी पूरी की पूरी अनस्टेबल हो जाती है। क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि साउथ वेस्ट जो है दक्षिण पश्चिम को अगर आपने याद करना है हमेशा के लिए बहुत आसान भाषा में, साथियों फार्मूला हमेशा याद रखना ताकि भूले नहीं आप। इतना सेंसिटिव कॉर्नर होता है, इसको हम पहचानते हैं ट्रिपल एस कॉर्नर के नाम से। ट्रिपल एस का मतलब होता है सीनियर, सुपीरियर एंड स्टेबल। यहाँ रहने वाला सीनियर बनता है, पावर उसको मिल जाती है, सुपीरियरिटी उसमें आ जाती है और साथ में सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी उसके अंदर आ जाता है। इसके अलावा वहाँ पर रहने वाला कमांड करता है और साथ में मिलता है उसको जीवन में स्थायित्व, जिसे कहते हैं स्टेबिलिटी, और साथ में इसको कहते हैं हम डबल एच कॉर्नर। साथियों मेरे फार्मूले याद करेंगे जैसे मैं सिखाता हूं अपने बच्चों को, स्टूडेंट्स को सिखाता हूं। डबल एच का मतलब होता है हाईएस्ट एंड हैवीएस्ट, सबसे ऊंचा सबसे भारी। डबल एच ट्रिपल एस, तीन एस दो एच, याद रखना हमेशा बहुत काम आएगा। अब देखिए ये जो स्विमिंग पूल है, कोई भी water body, underground water body negative होती है, साउथ वेस्ट में नहीं होनी चाहिए। दूसरा, साउथ वेस्ट का कटा हुआ रहना बहुत सीरियस है, अच्छा नहीं हुआ करता। इसके अलावा जो बेडरूम है, अगर बेडरूम आपने बना रखा है साउथ वेस्ट में तो ये चीज़ बहुत अच्छी होती है, इसमें कोई समस्या नहीं। अगली स्लाइड, अब ये देखिए कि ये आप देख रहे हैं डबल स्टोरी बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया। अगर डबल स्टोरी बनाते हैं, ऊंचाई बढ़ाते हैं बिल्डिंग की किसी भी जगह की, तो ये क्या करती है, पॉजिटिव एनर्जी को पकड़ लेती है, नेगेटिव एनर्जी कभी भी पीछे से आने नहीं देगी। बहुत अच्छा, ये सभी प्लांट्स बिल्कुल ठीक है जो आप देख रहे हैं। इसके अलावा ये देखिए, ये हम आप देख रहे हैं थ्री डी हमारे पास में आ गया सामने का। अब इसको अगर हम मान लेते हैं, मान ले इसको हम जो है यहाँ इसको हमने साउथ मान लेते हैं, इसको वेस्ट मान लेते हैं और इसको नॉर्थ मानते हैं, इसको ईस्ट मान लेते हैं। तब क्या हो रहा है, आप देखिए इस पूरे थ्री डी के अंदर, ये देखिए मास्टर बेडरूम बहुत अच्छा, टॉयलेट बहुत अच्छा, यहाँ पे किचन होनी चाहिए थी, ठीक। साउथ वेस्ट के अंदर ये सीटिंग जो है बैठती बैठती हमारी वेस्ट में चल जाएगी आराम से। साउथ वेस्ट की बात कर रहे हैं, इतने ही कोने की बात कर रहे हैं, बाकी चीज़ों की बात अभी नहीं करेंगे। ये मत सोच लेना कि ये वाला जो है जो नक्शा है वास्तु से बना हुआ है साथियों। इधर उधर से बहुत ढूंढ ढूंढ के, बहुत ढूंढ ढूंढ के आपके लिए मैं लाता हूँ स्लाइड, जो कि मैं अपनी बात बहुत अच्छी तरह से आपको समझा पाऊँ, क्योंकि अगर आप नहीं समझ पाए तो आपकी गलती नहीं है, मेरी गलती है, मैं आपको समझा नहीं पाया। ईमानदारी से और दिल से आपको समझाता हूँ। आगे चलते हैं। ये देखिए, इसमें भी कई चीज़ें आप देख रहे हैं कि जो साउथ वेस्ट बनेगा, इसमें भी अगर साउथ वेस्ट बाई चांस अगर ये साउथ वेस्ट हमारा है तो इसका साउथ वेस्ट का जो बढ़ना है ये भी अच्छा नहीं होता, ये भी गलत है। साउथ वेस्ट को कभी भी नहीं बढ़ना चाहिए। और अगर इसे आप कॉपर वायर से कभी काटने की कोशिश करते हैं और बेड के नीचे से अगर कॉपर वायर चलेगी तो ले बैठेगी, बीमारी पैदा कर देगी शरीर के अंदर। और बिल्कुल बहुत बार तो क्या होता है कि कभी-कभी ना पैरालिसिस हो जाता है, तो कभी भी कॉपर वायर से बेड के नीचे नहीं काटना चाहिए। ये वो बातें हैं जो कि Vastu Consultant आपको बताते नहीं हैं, उनको पता ही नहीं होती। अब आगे इसके बाद चलते हैं। ये देखिए, इसमें आप देख रहे हैं जोड़ा है। बहुत बार तो क्या करते हैं हम लोग क्या ना, हम कई बार जो है दो मकान एक साथ जोड़ देते हैं। अगर वो आइडेंटिकल बने हैं तब तो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होती, लेकिन जब वो आपस में मिरर इमेज बनते हैं तो एक का साउथ वेस्ट और एक का दूसरे का नॉर्थ वेस्ट आपस में इंटरचेंज होता है, या फिर साउथ ईस्ट से या नॉर्थ ईस्ट से उत्तर पूरब से भी इंटरचेंज हो जाता है। अब देखिए इस केस में क्या हो रहा है कि एक अगर मैं इसको लेता हूँ, एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, ये जगह जो बना रखी है, अगर ये खाली जगह बना रखी है तो वास्तु के हिसाब से साउथ वेस्ट में इसको दक्षिण मान लेता हूँ मैं, इसको नॉर्थ मान लेता हूँ उत्तर, और ये हमारा पश्चिम और ये हमारा पूरब। अब इस केस में आप देख रहे हैं कि दक्षिण पश्चिम के अंदर ठीक है, बेडरूम बहुत अच्छा है, ये टॉयलेट भी चलेगी आराम से, इसमें भी कोई समस्या नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो ये खोली खाली जगह रखी हुई है, इसको चाहिए कि जिसका भी मकान है वो इसको स्टोर में कन्वर्ट कर ले, क्योंकि स्टोर में आने के बाद में साउथ वेस्ट बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी फील करता है, स्थायी हो जाता है। बेडरूम पहले से बिल्कुल ठीक है, बेड की दिशा आपको मैंने बता रखी है। ये देख लीजिए, इसके बाद में जो है जो दूसरी चीज़ आप देख रहे हैं ये किचन। साथियों किचन जो है साउथ वेस्ट में, जहाँ पर मालिक को सोना था, जहां पर गृह स्वामी को सोना था, जो जगह उसकी अपनी बनती है, मालिक का स्थान बनता है, वहां पर अगर अग्नि जलेगी तो उसकी हेल्थ के लिए, उसकी लॉन्ग लाइफ के लिए, उसके वेलबींग के लिए ठीक नहीं होती। और ऐसा देखा गया है बहुत बार हमने कि ऐसे में जो है बहुत बार हेल्थ की ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि जिसमें ऑपरेशन भी करने पड़ जाते हैं। तो अगर किचन आपके यहाँ बनी हुई है तो उसको उठाकर, सबसे पहले उठा करके साउथ वेस्ट से, दक्षिण पश्चिम से साउथ ईस्ट में लेकर आओ, भला होगा। वास्तु आपके कल्याण की कामना करता है ताकि आप रहें हमेशा सुखी और समृद्ध।
साथियों, एक वीडियो होता है मेरा जो आपकी लाइफ बदलने के लिए, ज़िंदगी बदलने के लिए काफ़ी होता है। छूटे ना आपसे कोई भी वीडियो, इसके लिए ज़रूरी है कि आप मेरे चैनल को कर लें अभी सब्सक्राइब और साथ में बेल बटन ज़रूर दबा देना, ताकि जैसे मेरा वीडियो आता है, आता रहता है, एक दिन बीच दो दिन बीच आते रहते हैं, जैसे मेरा नया, नया वीडियो आए तो वो इंफॉर्मेशन, वो नॉलेज जो दुनिया ने ले ली मेरे से, उससे आप वंचित ना रह जाएं। आपका भी हक है उसके ऊपर उतना ही जितना औरों का है। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करता हूं, तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।